हेलो एवरीवन, आज का जो मेरा सेशन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेशन है, CU-CET को लेके है और इस पे आप पिछले कई समय से क्वेश्चन भेज रहे हैं कि सर जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है इस बार से Common Entrance Test ले रही है तो उसका क्या प्रोसीजर है, कब एग्जाम होगा, क्या पैटर्न है। तो मैं आप सबको बता दूं कि CU-CET का मतलब क्या है और इस एग्जाम के बेनिफिट क्या है, क्यों इस एग्जाम का इंपॉर्टेंट है और आपको क्या-क्या बेनिफिट होने वाले हैं। तो बहुत ध्यान से मेरी बातें सुनिए और समझिए जिससे कि आपको दिक्कत ना आए। सबसे पहले मैं बात करता हूं central university common entrance test CU-CET इसकी शॉर्ट फॉर्म है जो यूजी और पीजी के लिए जाना जाता है। यूजी मतलब ग्रेजुएट कोर्स और पीजी मतलब पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स, यानी जो स्टूडेंट ट्वेल्थ पास है वो यूजी कोर्सेज के लिए अप्लाई करेगा और जो स्टूडेंट ग्रेजुएशन कर चुका है वो पीजी कोर्सेज के लिए अप्लाई करेगा। अब इंपॉर्टेंट बात यह कि ये एग्जाम की क्यों जरूरत पड़ी और इस एग्जाम के क्या-क्या बेनिफिट हैं, क्योंकि हमें यूजी और, अ, पीजी के लिए बहुत सारे कॉलेज में एडमिशन तो डायरेक्ट मिल जाता है। तो मैं पहले आपको बता दूं कि हर स्टेट में कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी होती हैं जो जिनकी बहुत अच्छी रेपुटेशन होती है और वहां से डायरेक्ट प्लेसमेंट भी होते हैं। तो ऐसे कॉलेज में हर कोई बच्चा चाहता है कि वो एडमिशन ले। तो उस समय क्या होता है कि पहले अभी यूनिवर्सिटी अलग-अलग एग्जाम कंडक्ट करती थी कई सारी, तो उसमें प्रॉब्लम ये होती है कि हर यूनिवर्सिटी का अपना एग्जाम, फिर उस एग्जाम के रिजल्ट के बाद बच्चा एडमिशन लेता है पर दूसरी यूनिवर्सिटी का भी देता है, तीसरी यूनिवर्सिटी का भी, तो अब वो किसी एक में ही एडमिशन ले सकता तो कहीं और कैंसिल करवाता, वेटिंग लिस्ट, यानी ये प्रोसेस बहुत लंबा होता था। इसलिए जो टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटी है वो धीरे-धीरे CU-CET में जुड़ती जा रही है। जैसे अगर मान लीजिए ट्वेल्थ के बाद कुछ बच्चे होते हैं जो सोचते हैं कि आईआईटी का एग्जाम देते हैं, इंजीनियरिंग का एग्जाम देते हैं, पर नहीं होता तो फिर वो यूजी के लिए एडमिशन लेते हैं। पर यूजी में एडमिशन लेने के लिए उनकी प्रायोरिटी होती है अच्छे बच्चों की कि अच्छा कॉलेज मिले। यही सेम चीज होती है पीजी के लिए। तो आप सब लोग ध्यान रखो कि इस एग्जाम का बहुत ज्यादा बेनिफिट है। जैसे अभी तक क्या होता था, मैं आपको बताऊं, एक आइडिया दे रहा हूं। जैसे अगर आप बीएचयू में एडमिशन लेना चाहते थे यूजी या पीजी के लिए, या सपोज आप जेएनयू में लेना चाहते हैं, या सपोज आप जामिया में लेना चाहते हैं, या कोई भी यूनिवर्सिटी, सपोज आप डीयू में लेना चाहते हैं, तो इनके अभी सेपरेट एग्जाम होते थे। ये अच्छी यूनिवर्सिटीज हैं। अब सोचिए आपने तीनों यूनिवर्सिटी के एग्जाम दिए और तीनों में ही आप क्वालिफाई हो गए। आप लोगे तो एक ही एडमिशन, तो एक तो दो एडमिशन, दो सीट ब्लॉक होती है, फिर आप सीट अगर छोड़ते हो तो अगले बच्चे के लिए फिर वेटिंग लिस्ट आती है। तो ये प्रोसीजर बड़ा लंबा होता था इसको शॉर्ट करने के लिए। और अच्छी बात ये कि ये जो एग्जाम है वो एनटीए कंडक्ट करेगा। एनटीए मतलब हो गया नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, यानी जो एग्जाम आईआईटी और नीट कर रहा है, जिसकी ऑफिशियल वेबसाइट है nta.ac.in। अब CU-CET को जैसे ही आप नेट पे डालोगे आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी, बहुत सारी वेबसाइट खुलेंगी और हम समझने की जगह कंफ्यूज हो जाते हैं। इसलिए मैंने आपके साथ ये सेशन लिया। अभी CUET की कोई डेट नहीं आई है, जब आएगी तो फिर से लूंगा, पर मैंने आपको बता दिया इसका पर्पस क्या है कि आप एक सिंगल एग्जाम देके आपकी रैंक बनेगी और अकॉर्डिंग टू रैंक आप इन यूनिवर्सिटी में से किसी एक यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लेंगे। तो यूनिवर्सिटी का सबसे बड़ा फायदा ये कि उनको टाइम सेव होगा, आपका सबसे बड़ा फायदा ये कि आपको अलग-अलग एग्जाम्स नहीं देने पड़ेंगे। तो दोनों तरफ से ही बेनिफिट है, इसलिए मैं आप सबको बोलूंगा कि एग्जाम देना है। और यूजी से ज्यादा बच्चे पीजी के लिए जरूर, अ, फिक्र करते हैं, पर यूजी और पीजी दोनों के लिए। तो मैं इसके बारे में जो इंफॉर्मेशन दे रहा हूं ध्यान से सुनिएगा। नंबर वन कि पिछले साल 2021 में 12 ऐसे यूनिवर्सिटी थी जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया था, और ये सब इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट पे। इस बार बहुत सारी यूनिवर्सिटी और जुड़ जाएंगी। जैसे पिछले कई समय से मेरे पास बच्चों के मैसेज हैं कि सर क्या बीएचयू का एग्जाम इस बार CU-CET के थ्रू होगा, जेएनयू का होगा? तो मैं आपको बता दूं बिल्कुल बीएचयू का, दिल्ली का, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, जामिया, जवाहरलाल नेहरू, जेएनयू है ना, university of Hyderabad and many many universities जिनके प्रोग्राम्स CU-CET के थ्रू होंगे। अब आप एक बात पक्की है कि जैसे ही मैंने लिख दिया इसमें हैदराबाद, तो है, याद रखिएगा हैदराबाद में बहुत सारे अलग-अलग कोर्सेज हैं, तो बाकी सारी ये पार्टिसिपेट कर सकते हैं। बाकी जब न्यूज आएगी तो पता चलेगा, पर मैंने आपको टेंटेटिव बताया कि अब जितने सारे एग्जाम आपको देने होते थे उसकी जगह आप एक सिंगल एग्जाम देके, जैसे NIMCET का एक सिंगल एग्जाम देके आप सारे एनआईटी के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, आईआईटी का एग्जाम देके आप लगभग बहुत सारे आईआईटी, ट्रिपल आईटी, एनआईटीज और स्टेट लेवल के इंजीनियरिंग कॉलेज के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। वैसे ही CU-CET के थ्रू भी आप बहुत सारी यूनिवर्सिटी के लिए एक सिंगल एग्जाम के थ्रू एलिजिबल हो जाएंगे और रैंक के अकॉर्डिंग, कॉलेज की प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग आपको सीट मिलेगी। यानी आपका भले ही मन है डीयू जाने का, आपका बीएचयू का, पर आपकी कितनी रैंक है और बच्चों की काउंसलिंग किस लेवल पे होती है उसके ऊपर ये डिपेंड करेगा। तो मैं आपको एक जनरल आइडिया दे रहा हूं। फिर बात करते हैं मोड ऑफ एग्जामिनेशन। तो ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, यानी ऑनलाइन एग्जाम होगा। और इस ऑनलाइन एग्जाम में एक चीज याद रखिए कि दो पार्ट होते हैं, part A and part B. Part A 25 question है, compulsory for all, all category. All category मतलब समझते हैं आप, चाहे आपको एमसीए जाना हो, चाहे आपको एमएससी करना हो, चाहे आपको एमकॉम करना हो, चाहे आपको बीएससी करना हो, है ना, चाहे आपको बीए करना हो, बहुत सारे कोर्सेज हैं, या बीटेक करना हो, सबके लिए ये एक जनरल टेस्ट में दो पार्ट रखे उन्होंने। 25 क्वेश्चन जो है वो इंग्लिश, जनरल नॉलेज और न्यूमेरिकल एबिलिटी पे, यानी लॉजिकल एबिलिटी पर रखे। और जो सेकंड है 75, वो डिपेंड करता है आप किस में जाते हैं। जैसे अगर आप कंप्यूटर फील्ड में जा रहे हैं तो कंप्यूटर से रिलेटेड सब्जेक्ट होंगे, इंजीनियरिंग फील्ड में जा रहे हैं तो इंजीनियरिंग से रिलेटेड होंगे। अगर आप एमएससी फील्ड में जा रहे हैं, एमएससी मैथ्स, एमएससी फिजिक्स या उसमें, तो उससे रिलेटेड होंगे। यानी एक टेंटेटिवली बोलूं तो ये दो सेक्शन में एक सेक्शन सबका कॉमन है, दूसरा सेक्शन डिपेंड ऑन कि आप CU-CET का एग्जाम किस लिए भर रहे हैं, किस लिए फिल कर रहे हैं।
राइट। अब जैसे मैं मान लो मैंने एक आइडिया लिया कि पार्ट बी, जैसे अगर कंप्यूटर वाला बच्चा है तो उसको क्या-क्या सिलेबस में मिलेगा, basic mathematics, digital logic, basic programming, data structure, database management, computer network, operating system, software engineering. यानी अगर आप कंप्यूटर फील्ड में अपना M-, MCA करने जा रहे हैं तो एमसीए से रिलेटेड सब्जेक्ट होगा, अगर आप M-, MSc करने जा रहे हैं तो एमएससी से रिलेटेड सब्जेक्ट होंगे, अगर आप एमकॉम करने जा रहे हैं, आप बीकॉम करने जा रहे हैं, आप क्या करने जा रहे हैं उसके ऊपर। बट एक पार्ट ऐसा है जो कि सभी के लिए कॉमन है, जिसके 25 क्वेश्चन होंगे, राइट। और मेरिट इन दोनों को मिला के ही बनेगी। मार्किंग स्कीम की बात करें तो फोर आर माइनस डब्ल्यू से मार्किंग होगी, यानी 4 मार्क्स आपको करेक्ट मिलेंगे और 1 मार्क की निगेटिव मार्किंग होगी। ये क्लियर है। ड्यूरेशन ऑफ एग्जाम 100 क्वेश्चंस और 2 घंटे का आपको टाइम मिलेगा, मतलब ठीक है। और नॉर्मली अगर इसके शेड्यूल की बात करें, एग्जामिनेशन की बात करें, तो ये भी मैंने एक टेंटेटिव लिया है, इसको बिल्कुल मत समझिएगा। नॉर्मली इसका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होता है वो अप्रैल में स्टार्ट होगा, चांसेस हैं, पहले भी हो सकता है, बाद में भी हो सकता है, प्री पोन्ड कुछ भी हो सकता है, पर एक टेंटेटिव बात करें, application fourth week of April, admit card second week of May, और एग्जाम की बात करें तो थर्ड वीक मई के बाद कभी भी हो सकता है, यानी मई जून जुलाई। अभी आप देख रहे हो ड्यू टू कोविड एग्जाम्स की जो टेंटेटिव समय, समय होता है उसमें भी प्लस माइनस हो रहा है, तो एक मैंने आपको टेंटेटिव आइडिया दिया कि इसके आसपास कुछ होगा। तो मेरा इस सेशन का मेन जो पर्पस था वो ये था आपको बताना कि आप लोग अगर मान लीजिए यूजी या पीजी किसी टॉप यूनिवर्सिटी से करना चाहते हैं, टॉप यूनिवर्सिटी से मतलब है like JNU, BHU, Pune university, Hyderabad university, DU and several type की स्टेट यूनिवर्सिटी जो कि अच्छे कॉलेज होने के साथ साथ अच्छे प्लेसमेंट देते हैं, तो आपको उसके लिए एक Common Entrance Test देना होगा जिसका नाम है CU-CET, और इसके एंट्रेंस के थ्रू, इसकी रैंकिंग के थ्रू आपको कॉलेज मिलेंगे। तो इस बार बहुत हाई चांसेस हैं कि जैसे जो मैंने नाम लिए कि ये कॉलेज भी जुड़ जाएंगे, तो बिल्कुल चांसेस हैं कि आपको इन कॉलेजेस के अलग से फॉर्म नहीं भरने होंगे। बाकी जैसे ही CU-CET का कोई नोटिफिकेशन आता है, जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा मैं फिर आपके साथ बात करूंगा। और एक चीज बोलूंगा कि जो सिलेबस आप पढ़ते हैं, जैसे मान लीजिए आप NIMCET की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो CU-CET के लिए अलग से कुछ एफर्ट नहीं डालने होंगे ज्यादा, इसलिए अपनी प्रिपरेशन को डाइवर्ट मत करिए। ये क्वेश्चन बिल्कुल मत करिए कि क्या सिलेबस है सर, एग्जाम डेट कब आएगी, वो सब जब आएगी जब बताऊंगा। इस सेशन का एक पर्पज है क्योंकि कंटिन्यूअसली रेगुलर फोन ऑफिस में मेरे पास मैसेज आते हैं, तो मैंने सोचा एक छोटा सा सेशन लेके आपको ये बता दूं कि बहुत हाई चांसेस हैं कि CU-CET के थ्रू ही इस बार इन यूनिवर्सिटीज के एग्जाम होंगे। और ये आप लोगों के लिए अच्छा है क्योंकि आप सोचिए लास्ट ईयर तक क्या होता था, आप बीएचयू का अलग फॉर्म भर रहे हैं, डीयू का अलग फॉर्म भर रहे हैं, जेएनयू का अलग फॉर्म भर रहे हैं, जामिया का अलग भर रहे हैं, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का अलग भर रहे हैं, इन सब के अलग अलग फॉर्म, अलग अलग एग्जाम, फिर एक ही बच्चे का चार चार कॉलेज में आता है, तो ये एक और कंफ्यूजन होता है कि सर हम किस कॉलेज में जाएं क्योंकि हमने डीयू में रजिस्ट्रेशन कर लिया, हमने बीएचयू में कर लिया है, जेएनयू में कर लिया, ये सारी प्रॉब्लम कम होगी। यूनिवर्सिटी को भी बहुत बड़ा फायदा है कि समय पे उनको बच्चे मिल जाएंगे। तो ये मेन पर्पस था।
और एक और बात बोलूंगा, अभी ये श्योरिटी नहीं है, पर 99% चांस है कि ये सभी यूनिवर्सिटी जो नाम ले रहा हूं इंक्लूड हो जाएगी, पर प्लस माइनस हो सकता है, क्योंकि जब हमारे पास ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा, मैं हमेशा बोलता हूं कि जब हमारे पास ऑफिशियल न्यूज हो उसके बाद हम उस चीज को फाइनल कर सकते हैं, पर चांसेस हैं। तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बाद मैं फिर से आपको इन्फॉर्म करूंगा और फिर ये भी बताऊंगा कि इस बार का सिलेबस क्या है और हम इस सिलेबस को कैसे कवर कर सकते हैं। Thank you and all the best, take care of yourself.